समय के साथ दूसरों के देखा देखी आज के जमाने के बच्चे जरुरत से कहीं ज़्यादा एडवांस होने लगे हैं और उनकी आदते परिवार के लोगों के लिए भड़ा खत्रा बनती जा रही है छोटी छोटी चीज के लिए बच्चों का जिद करना और ऐसे में उन्हें मनाने के लिए ना चाहते वे भी मॉबाइल दे देना अब समस्या बन रहा है पालकों की इस सहरस्ता से बच्चों का जिद्धी पन ना केवल बढ़ा है बलकि वे मॉबाइल पर इंटरनेट के जादा इस्तमाल से गलत दिशा की और भी जा रही है खाने पीने की चीज़ जों से लेकर खेल कूत के मामले में बच्चों का शौक या उनकी जिद्ध को जायज ठहराया जा सकता है लेकिन वर्तमान में बच्चों की जिद्ध को समाप्त करने के लिए उन्हें यूही मॉबाइल थमा देना बड़ी समस्या को जन्म दे रहा है के लिए हर प्रकार के तौर तारीकों पर अमल करने से नहीं चूक रहे हैं बनुगा ग्यानी डर्टर नीलिमा महापातर ने इस तरह की इस्थती पर चिंता जताने के साथ कहा कि इससे बचने की बेहुद आवशकता है मोबाइल यूज बहुत ज्यादा एक्सेसिव यूज कर रहे हैं इंटरनेट का लिकिन इंटरनेट यूज करना हमारे बेनिफिट के लिए ठीक है लेकिन एक हद तक उससे अगर ज्यादा बढ़ जाए आवर्स बढ़ जाए गर दो घंटे से ज्यादा पूरा दिन में बढ़ जाता है तो वो धीरे धीरे इंटरनेट एडिक्शन हो जाएगा एस्पेशली बच्चे जो चीजे नहीं देखना चाहिए उसमें भी आज का चीजे आ जाते अपने आप आ जाती हैं जिसे बच्चे गलत रहा पर चले जाते हैं डाक्टर मिलीमा ने बताया कि जानकारी प्र बच्चा अगर नहीं मानता है तो बेटर है कि आप काउंसलर के पास जाए या साइकोलोजिस्ट के पास जाए या साइकेटिस्ट के पास जाए और उसका थेरफी सेशन्स ले ताकि बच्चे इस लट से निकल सके चिकिस्तक बताते हैं कि मुवाइल के अधिकुपियों करने से स्मार्ट फोन विजन सिंड्रोम हने पर आख पर जोर गर्दन और कंधों में दर्द सिरदर्द आखों में सूखापन जैसी समझचाए सामने आ सकती हैं सबसे बड़ा असर आखों के फोकस पर पड़ता है क्योंकि इसके बाद आखें दूसरी चीजों पर बहतर फोकस नहीं कर पाती हैं ऐसे में संबंधित लोगों को भरस में काफी परिशानिया उठानी पड़ सकती हैं इसे आसानी से समझाता सकता है कुर्मा शेप ननुजादाग साथ पवंतिवारी की रिपोर्ट